News 18 इंडिया आज इमरान की पार्टी पूरे पाकिस्तान में विरोध प्रदशन करेगी इमरान की पार्टी ने चुनाव में धांदली कारोप लगाया है और यही बज़ा है आप देखेए दूसरी तस्वीर में आप देख पारें पीटी आई की तरफ से किस तरीके से प्रदश्म किया जा रहा है तो वही नवाश शरीफ की तरफ से बौमत का दावा किया जा रहा है लेकिन किसकी सरकार बनेगी इस पर संचे बढ़ करार तो पाकिस्तान में जारी वोटों की गिनिती के बीच इमरान खान की पार्टी पीटी आई के अध्याक्ष गौर खान ने बड़ा दावा किया है उनकी तरफ से कहा गया है कि रश्टपती आरिफ अलवी पीटी आई को सरकार बनाने के लिए अमंत्रित करेंगे उन्होंने ये भी का है कि इमरान खान टैग करेंगे कि पाकिस्तान का अगला पीएम कौन होगा उन्होंने चुनाव में बहुमत मिलने का भी बड़ा दावा किया है दरसर आपको बता दे पाकिस्तान में नैश्रल असेमली और प्रांतिय चुनाव के लिए वोटिंग खत्म होने के तीन दिन के बाद भी पूरे रतीजे सामने नहीं आ पाए है और यहाँ पर किसी भी पार्टी को बहुमत नहीं मिला है इमरान खान के समर्भ तक निदल्य उमीद्बार 92 सीटों के साथ सबसे आगे चल रहे है नवास की पार्टी 37 सीटों के साथ दूसरे नमबर पर है इस भी जेल में बंद इमरान खान की PTI और बिलावल बुटों की PPP ने काई सीटों पर धांदली क्या रूप लगाए दरसल पाकस्तान की नेशनल असेंबली में कुल 336 सीटे हैं इन में से 265 सीटों पर चुनाब हुए एक सीट पर चुनाब टाल दिये गया है जबकि एक सीट एने 88 की नतीजों को कारिज कर दिया गया है यहाँ पर 15 फरवरी को फिर से वोटिंग होगी बाकी 70 सीटे जो है वो रिजब है अब यहाँ ग्राफिक्स के जरी इसे समझे है कि सरकार बनाने के लिए 134 सीटों पर बहुमत होना जरूरी है और पाकस्तान में मुख्य रूप से तीन पार्टियों के बीच यहाँ मुकाबला है इन में पाकस्तान मुस्लिम लीग नवास यानि की PMLN पाकस्तान टैरिके इंसाफ यानि PTI और पाकस्तान पीपल्स पार्टि यानि PPP शामिल है लेकिन तीनों ही पार्टियों के पास बहुमत नहीं है आप अंक्रा देखिए पाकस्तान में आम चुराब में किसी एक पार्टि को बहुमत ना मिलने के बार वहां के आमी चीफ असी मुनीव का बड़ा बयान सामने आया उन्होंने कहा है कि देश को आराजकता और विभाजन की राजनीती से आगे बढ़ाने के लिए एक स्थिर सरकार की जरूरत है एक ऐसी सरकार जो पाकिस्तान की विविधता और बहुलवाद के साथ लोकतां तरे का ताकतों का प्रतनिधित्व करें ये आपको बता दे आमी चीफ की तरफ से बड़ा बयान सामने आया क्योंकि देखिए तीन दिन बीच चुके हैं लेकिन अभी तक किस पार्टी की सरकार बनेगी ये साथ नहीं हो पाए तो पाकिस्तान में किसी भी पार्टी को बहुमतना मिलने के बाद सरकार बनाने की जोड़ तोड़ यहां पर शुरू हो गई है आरोप प्रत्यारोप का दौर भी शुरू हो गया है जेल में बंद इवरान कान की पार्टी पाकिस्तान तरिकेंस साथ के समर्तन वाले बार्नवे इंडिपेंडिन्टी प्राटी